हाँ? हाँ? भाई ये तो मर गया।
एक ही पंच में जान लेकर काठी पे लिटा के हार भी चढ़ा दिया। ए, कौन है रे तू?
कनका हूं।
भाई ये है कनका, कड़प्पा का लड़का।
क्या है बे?
क्या है बे, किधर है बे, ये सब बॉर्डर के बाहर चलता है। यहाँ हमेशा कनका ही है।
हम चाहे कोई भी पोस्टर लगाएं, तुझे जलन क्यों हो रही है? ए, जाके तोड़।
इस इलाके में सिर्फ मेरा ही बस चलता है और यहाँ के शहरों में सिर्फ यहीं की फिल्में चलनी चाहिए।
ए, वहीं रुक जा। तीन करोड़ की फिल्म बनाने वाले तुम लोग, सौ करोड़ की फिल्म बनाने वाले हम लोग।
हाँ।
हमारी पहुंच का अंदाजा नहीं है तुझे।
तेरे इतनी हिम्मत तू हमसे टकराएगा?
अबे गधे, एक कहानी सुन, तुझे एक सच्चाई बताता हूँ। राजाओं के राजा हैं हमारे राज भैया। जंगल से आकर वो यहाँ विक्रमादित्य बने। वो एक साधु के रूप में जाबाज थे। हॉलीवुड वालों के लिए वो एक रोबोट थे। माँ के लायक का बेटा। उनकी माँ नाना बीवी तमिलनाडु के थे। सिर्फ इतना ही नहीं, भाई का रचा हुआ नया इतिहास ही तुम्हारा अभी बनाया हुआ बाहुबली है।
अब क्या होगा?
ए, चुप रहे चुप रहे।
तुझे पता है कि भाई कौन है?
सुन बच्चे, यहाँ तुम जैसी कितनी सारी चवन्नियां हैं जो अपने आप को भाई समझकर भटक रही हैं। मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। आगे भी ऐसे बहुत सारे पैदा होंगे, लेकिन वो सब मैं गिनता भी नहीं हूँ। लेकिन हमेशा सदाबहार रहने वाला और कभी ना भूला जाने वाला बस एक ही भाई है, और वो हमारा भाई राज भाई है, डॉक्टर राज भाई।
सब जगह तूने पोस्टर लगा रखा है, तेरे अकेले देखने से क्या फायदा? तेरे अपने लोग तो खुद अपनी फिल्में नहीं देखते।
अपर क्लास वाले मल्टीप्लेक्स में, मिडिल क्लास वाले सिंगल स्क्रीन में। इतना ही नहीं, यहाँ की लड़कियां भी लोकल चैनल्स पर जो सीरियल्स लगती हैं वो भी शौक से देखती हैं। अभी तूने क्या कहा था? हमारे लोग हमारे यहीं की फिल्में नहीं देखते हैं। ए चिंपांजी की औलाद, ये लोग कौन हैं? हमारी फिल्मों को आसमान तक पहुंचाने वाले ये सारे हमारे ही लोग हैं।
नमस्ते भैया।
नमस्ते बच्चों। पिताश्री, भगवान सबकी रक्षा करना। आ, आ राजा आजा मेरे पास आजा। अरे सुबह सुबह क्या दर्शन करवा दिए, ला तेरी गोटियां इधर दे।
मम्मी मेरी गोटी, मेरी गोटी।
अरे रुक जा, अरे इसकी तो
माँ।
चलता हूँ बच्चों।
ठीक है भैया। अरे जल्दी तैयार हो जा, स्कूल के लिए लेट हो रहा है।
टोपी बाज सब के सब पोस्टर चिपकाने को देते हैं, मजदूरी नहीं देते। हमारी बदनसीबी है, यही काम करना पड़ता है। कैश लाने के लिए भेजा तो कुरकुरे लेकर आ गया। आ, <laughs> देख, ये बंकापुर नहीं है, बेंगलुरु है। होशियार रहना चाहिए वरना चीर फाड़ देंगे। हाँ, हम लोग यहाँ पर दिन रात मेहनत करने के लिए आए हैं। हाँ, इज्जत से कमा कर अपने गांव लौट जाएंगे। देख, मैं नहीं चाहता कि तेरे साथ कुछ हो, ठीक है? देख, तेरे गांव में तेरे माँ बाप, छोटा भाई सभी हैं ना, लेकिन मेरा कौन है? मेरा तो कोई नहीं है, सिर्फ तू ही है बेटा। ए, अब तू इधर उधर अपना मीटर दिखाना छोड़ दे और आज के बाद से तू ये मीटर चलाएगा। हाँ
हम्म, मतलब तुम चाहते हो कि मैं ऑटो चलाऊं?
हाँ।
झाड़ू मारने का काम मिले तो भी ईमानदारी से करो, उसका फल देने वाला ऊपर बैठा है। ये बात भाई हम सबको बता के गए। मुझे दो रोटी खिलाकर तुमने पाला है, तो तुम कह रहे हो कि वो भी मैं ऑटो चलाकर जनता की सेवा करूं। तुम धन्य हो भाई।
भले ही पोस्टर चिपकाना छोड़ दिया हो, तभी भाई तेरे साथ रहेंगे। ऑटो चलाते समय भी भाई के दर्शन करते रहना। दुनिया तुम्हारी है, बढ़ो।
भाई, आज के बाद आपका ये दास सार्वजनिक सेवक और ऑटो चालक है। आशीर्वाद दो भाई जी। अन्नप्पा।
हाँ बेटा ये ले।
अरे बाबा बाबा बाबा, इस तरह अगर मेरे बाप ने मेरा ख्याल रखा होता ना तो माँ कसम मैं गांव छोड़कर आता ही नहीं।
है, पंद्रह सालों से तेरा ये डायलॉग सुन सुनकर कान पक गए मेरे, तो खुद ही गांव नहीं जाना चाहता। छोड़ तू भी ना। सुन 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 सुन, आज का काम कैसा था? ठीक था ना?
बहुत बढ़िया, मजा आ गया।
मजा आया? आए कमाई?
आ, आ, कलेक्शन ना, आ, आज का कलेक्शन ना, आ, कलेक्शन तो वो आ,
हाँ हाँ हाँ, ऐसा तो नहीं कि किसी पेड़ के नीचे गाड़ी लगाकर सो गया था?
अच्छा मुझे तुम कामचोर समझ रहे हो क्या? आ, वो क्या है ना, आ, पता है आज क्या हुआ?
हाँ।
सुबह की जो पहली ट्रिप थी तो तुम्हारा मुंह देखकर और अपनी गाड़ी लेकर मैं सीधा वहां चला गया।
हाँ। हाँ।
ये ले लो भैया।
ये ले बेटा। अरे मुझे क्यों दे रहा है, ये तो तेरे पैसे हैं, रख ले बेटा।
नहीं दादी माँ रहने दो। अरे नहीं मुझे नहीं चाहिए। अरे रख लो दादी माँ, आपके काम आएंगे, रख लो आप, आप जाओ।
बेटा ऐसा मत।
आपको मेरी तरफ से दिल से नमस्कार। क्या हुआ, ऐसा लग रहा है कहीं गौर से फिल्म देख रहे हो क्या? चिपक गए हो क्या?
ये ओके, ये भी ओके, ये I T वालों के लिए फ्री क्यों?
हम्म हम्म हम्म
हाँ?
हाँ?
हाँ
सर आप भाई की फिल्में देखते हो क्या?
<laughs> जी हाँ।
आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर होने के बाद भी भाई की फिल्में देखते हो?
<laughs> वैसे तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, लेकिन जब मैंने बंगार द मनुष्य फिल्म देखी है ना, मैंने डिसाइड कर लिया कि मुझे उनके रास्ते पे चलना है। इसी मिट्टी में पैदा हुआ, इसी मिट्टी में पला बढ़ा, यहीं पे सारी जिंदगी बिताई। सरकार से मिलने वाली हर एक सुविधा मैंने ली, स्कॉलरशिप ली, बुक्स लिया, कपड़े लिए और सब लेकर मैंने अपना एजुकेशन यहाँ पूरा कर लिया। और अब मैं चार पैसे कमाने के लालच में लोग देश छोड़कर विदेश में जाकर बाल बच्चे छोड़कर काम करते रहते हैं। मैंने भी ऐसा ही कुछ सोचा था, लेकिन बंगार द मनुष्य जब मैंने फिल्म देखी तो मैंने डिसाइड किया कि मेरे मेहनत के पसीने का एक एक बूंद इसी धरती पे गिरेगा। इस ड्रेस से कंफ्यूज हो रहे हो क्या?
लेकिन आपका ये ड्रेस।
ये लैपटॉप, ये ड्रेस, हाँ?
हाँ आ,
<laughs> दोस्त, दस साल देखना, हमारे देश का हर एक किसान मेरे जैसा ही होगा। <laughs> ये लो।
नहीं नहीं रहने दो, रहने दो, आप जाओ।
आ?
अरे जाओ आप।
अरे क्यों भाई साहब, मैं भाई का फैन हूं इसलिए।
सर उसके लिए बिल्कुल नहीं सर। अभी आपने कहा ना कि हमारे देश का हर किसान दस साल के बाद बिल्कुल आप जैसा लगेगा, बस उसी बात के लिए सर आप ग्रेट हो सर, आपको सल्यूट है सर। मैं भी एक किसान का ही बेटा हूं सर। जय जवान जय किसान।
जय जवान जय किसान।
हम्म
<laughs> तूने बहुत अच्छा काम किया छोटे।
हम्म
Auto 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 auto. हे भगवान।
क्या हुआ बहन?
भैया आज मेरा स्कूल बस मिस हो गया भैया। आज से एग्जाम शुरू हो रहे हैं, मैं घर से पैसा नहीं लाई। प्लीज मुझे ड्रॉप कर दोगे भैया?
कौन सा स्कूल?
श्री ज्ञानेश्वर विद्यालय केंद्र।
चल आ बैठ जा, जल्दी बैठ चल।
Thanks भैया,
लड़कियों को ऐसे रोना नहीं चाहिए, हिम्मत रखनी चाहिए। करेक्ट टाइम पर पहुंच गए ना, जा एग्जाम दे, जल्दी जा जल्दी जा।
thanks भैया।
ए रुक रुक रुक,
हाँ
तू वापस घर कैसे जाएगी? पैसे हैं? अरे तू भी ना।
ए ऑटो,
मैं?
हाँ तू ही।
तू जा।
हम्म।
ए कबूतर इधर आ बे,
सर आप पुलिस वालों ने कभी किसी को इज्जत देना सीखा ही नहीं है क्या? फाइन कितना हुआ बताओ?
पांच सौ रुपये निकाल।
सर मैंने ये नहीं पूछा कि होटल सप्लायर को टिप्स कितनी देनी है, आपकी गवर्नमेंट की जो फाइन है वो बताइए।
ए तू हद से ज्यादा बोल रहा है, ये खाकी है बे।
सर हम क्या कोई सड़क छाप है क्या? हम भी तो खाकी हैं सर।
ए, पहली गलती तुझे रोकने को कहा तो भी तू नहीं, वन वे से आया। रोड क्या तेरे बाप ने बनवाया है? ऑटो में लड़की क्या बैठी, दिमाग घूम गया। कहाँ है R C book, licence, emission certificate सब है क्या? ऑटो मेहनत की कमाई से लिया है या हराम की कमाई से, बता।
सर आपकी बात गलत दिशा में जा रही है सर। वो बच्ची स्कूल की स्टूडेंट है, उसकी लाइफ का सवाल था सर। एग्जाम को लेट हो रहा था इसलिए रो रही थी, इसलिए वन वे से आ गया था सर।
कल कोई दूसरी रोती हुई रास्ते पे मिल जाएगी तो उसे भी लेके आएगा क्या?
रास्ते में कोई भी रोते हुए मिले, चाहे वो आपकी माँ ही क्यों ना हो।
तेरी तो
सर सेंटर रोड पर ऑटो ड्राइवर को टच करके बहुत बड़ी गलती कर रहे हो आप सर, इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा।
कनिका, क्या प्रॉब्लम है भाई?
तो कौड़ी का ऑटो वाला तू मुझे।
तू मेरा क्या उखाड़ लेगा बे?
तुम जैसे लोगों के यूनिफॉर्म में ही बस दम रहता है, लेकिन हम ऑटो वाले मरते दम तक दम रखते हैं। अगर तू मेरी कॉलर नोचेगा तो इतना छोटा टुकड़ा मिलेगा, लेकिन हम सब मिलकर अगर तुझे नोचेंगे ना तो छोटी चिंदी भी नहीं मिलेगी, समझा? देखना है, देखना है तुझे। मुझसे गलती हुई है, कानून के आगे मैं सर झुकाता हूँ। ये रख लो फाइन। ऑटो वाले के पास बस तीन ही दौलत होती है, आमने सामने बैठे रहने के लिए साफ ईमान, पीछे जो दो बैठते हैं वो ताकत, और जनता की सेवा ही हमारी दौलत। ऑटो चलाने वालों से टकराओगे ना तो फिर चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, जिस स्पॉट पर खड़ा है वहीं पर फैसला। चलूं क्या खजूर? डिपार्टमेंट में कुछ ऑफिसर्स को हाथ जोड़कर प्रणाम करने का मन करता है, और तुम जैसे को देखता हूं तो मुंह पे थूकने का मन करता है।